नमस्कार, आप देख रहे हैं द भारत खबर। राजधानी दिल्ली समेत देश भर में अब कोरोना कंट्रोल होता नजर आ रहा है। वहीं अब Delhi Metro सभी सीटों पर यात्रियों को सवार कराना चाहती है। कोरोना के कारण सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए Delhi Metro में एक सीट छोड़कर यात्रियों को बैठाया जा रहा है। अब दिल्ली मेट्रो रेल निगम ने सरकार से आग्रह किया है कि मेट्रो में सभी सीटों को भरने की अनुमति दी जाए। डी टी सी बसों की तरह ही मेट्रो की सभी सीटें यात्रा के दौरान पूरी तरह से भरी हों। आपको बता दें कि मार्च दो हज़ार बीस में कोरोना संक्रमण का प्रसार होने लगा तो पूरे देश में लॉकडाउन लग गया था। इस दौरान चौबीस मार्च से Delhi Metro को भी बंद कर दिया गया था। इसके बाद सितंबर माह में अनलॉक की प्रक्रिया के दौरान कोविड गाइडलाइंस का पालन सुनिश्चित करने के साथ Delhi Metro को यात्रियों के लिए खोल दिया गया। फिलहाल मेट्रो में आधी क्षमता के साथ ही यात्री सफर कर रहे हैं। मेट्रो में भीड़ न बढ़े इसके लिए स्टेशनों के गेट भी बंद किए गए हैं। एक स्टेशन पर सीमित गेट ही खोले गए हैं। वहीं यात्रियों के हाथों को सैनिटाइज करने के साथ साथ उनके सामान को भी सैनिटाइज किया जा रहा है। यात्रियों का शारीरिक तापमान भी स्टेशन पर एंट्री लेने के दौरान ही जांच लिया जाता है। कोविड से बचाव के हर नियम का पालन मेट्रो में किया जा रहा है, लेकिन अब dmrc चाहता है कि उसको डी टी सी बसों की तर्ज पर मेट्रो की सभी सीटों में यात्रियों को बैठाने की अनुमति मिले, जिससे वो लॉकडाउन के दौरान हुई आर्थिक क्षति की भरपाई कर सके। इस दौरान भी कोरोना से बचाव का पूरा ध्यान रखने का दावा किया जा रहा है। आप देख रहे हैं द भारत खबर। हमारी खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।